प्रणाम साथियों, मैं टीका सिंह पटैया, करुणा समूह एवं देव संस्कृति विश्वविद्यालय की ओर से आपसे कुछ विषय पर चर्चा करने आया हुआ हूँ। मुख्य विषय आज का यह है कि यात्रा के दौरान जो अभी लॉकडाउन है और जो वायरस का डर हमारे मन में बैठा हुआ है, इसके बीच में आप कैसे पॉजिटिवली पूरी सुविधाओं के साथ अपने घर पहुंच सकते हैं। चूँकि हम यात्राएं पहले से करते आ रहे हैं, ये हमारे लिए कोई नई बात नहीं है, लेकिन कुछ आज की समस्याएं ऐसी है, आज का जो लॉकडाउन चल रहा है उसके चलते कुछ सावधानियां हमें अलग अलग से अपनाने की आवश्यकता है। उन सावधानियों में सोशल डिस्टेंसिंग फॉलो करना है, आपको मास्क या रुमाल से अपने मुंह को ढककर रखना है, बार बार आपको हाथ धुलने हैं। उसके बाद अगली सावधानी है कि आपको अपने जो फ्रूट वगैरह अगर आप खरीद रहे हैं, खाने की चीज़ें खरीद रहे हैं, उसको अच्छे से वॉश करके धुल के उसको प्रयोग करें या फिर उन सभी चीज़ों को खरीदने से बचें। तीसरी बात यह है कि आप जहाँ पर भी जा रहे हैं, मतलब अगर सीट पे बैठ रहे हैं, ट्रेन में बैठ रहे हैं या प्लेटफॉर्म पे बैठ रहे हैं, तो सीट को थोड़ा साफ कर ले, उसके बाद ही उस पर बैठे। ये सारी गाइडलाइंस, सावधानियाँ सरकार के द्वारा हमारे लिए, हमारी सुरक्षा के लिए दी गई है और इससे जो हमारी शारीरिक बीमारी है उसका तो हम निदान कर सकते हैं या उससे बच सकते हैं, लेकिन क्या यह सभी सावधानियां हमारे मानसिक स्वास्थ्य या हमको मानसिक रूप से स्वस्थ रखने के लिए भी कारगर है? इस बात को ही करने के लिए मैं आपके बीच में आया था कि सोशल डिस्टेंसिंग तो हम फॉलो करेंगे, लेकिन जब हम बाहर निकलेंगे तो कई बार ट्रेन में, बस में या जहां भी आप यात्रा करें, किन्हीं लोगों से टकराना हो सकता है, कहीं भीड़ भाड़ में लोग आपको टकरा जाए, तो वहाँ पर आपको गुस्सा नहीं करना है, क्योंकि ये एक मानसिक स्तर हमारा उससे खराब होता है। दूसरी बात यह है कि आपको बार बार हाथ धुलने के लिए कहा जा रहा है, लेकिन जब आप हाथ बार बार धुलते हैं तो इसका मतलब यह है कि आपको आधे घंटे, एक घंटे अगर आप कहीं टच कर रहे हैं किसी अन्य जगह पर, तब आपको हाथ धुलने हैं। लेकिन आप इस डर से कि मुझे वायरस लग गया, मुझे वायरस लग गया, बार बार हाथ धुलेंगे तो वो भी एक मानसिक रोग का कारण हो सकता है। उसके बाद आपको ये जानकारी होनी चाहिए कि उन्हीं लोगों को आज के समय में यात्रा करने दिया जा रहा है जिनके अंदर किसी भी बीमारी के लक्षण नहीं है, तो उन लोगों के प्रति हीन भावना रख के या फिर उन लोगों के लिए दूर व्यवहार करके आपको यात्रा नहीं करनी है। वो भी आप ही के जैसे लोग हैं। क्वारंटाइन का डर कि भाई हम जहाँ भी जाएंगे वहाँ पर हमको चौदह दिन या इक्कीस दिन के लिए क्वारंटाइन में रहना पड़ेगा। अब क्वारंटाइन की सुविधा इसलिए की गई है ताकि अगर आपके अंदर लक्षण दिखते हैं उस बीमारी के, तो उस लक्षणों को चौदह या इक्कीस दिन में वापस से आपको स्वस्थ करके फिर अपने घर भेजा जाएगा। तो जो गवर्नमेंट की गाइडलाइंस है उसमें यही कहा गया है कि यदि आवश्यक हो तभी क्वारंटाइन किया जाएगा। तो इस चीज़ से आप निश्चिंत रहे, इस बात को अपने दिमाग में बिल्कुल ना रखें कि आपको क्वारंटाइन किया जाएगा। आप अपना जो मनोबल है, अपना जो मानसिक स्तर है, उसको अच्छा रखिए, ऊंचा रखिए और इस भावना के साथ यात्रा कीजिए कि आपको कोई क्वारंटाइन में नहीं रखा जाएगा। आप स्वस्थ पहुंचेंगे तो कैसे आपको क्वारंटाइन में रखा जाएगा। तो इसीलिए मानसिक रूप से भी आपको स्वस्थ रहना है और किसी प्रकार के लक्षण अपने मानसिक या अपने मन में भी नहीं आने देना है। तो उन सब चीज़ों को आपको ध्यान में रखना है। और साथ में कुल मिलाकर बात इतनी है कि हमारा जो समूह है करुणा समूह, इसमें हम लोग यही कर रहे हैं कि लोगों को पॉजिटिविटी दे रहे हैं। इसमें एक चीज़ और है जो इंटरेस्टिंग मुझे लगती है, मैं आपको बताना चाहूँगा। ट्रेन में आप लोग जा रहे हैं या बस में, प्रकृति इतनी सुंदर है, आप नज़ारे लीजिए, आप सकारात्मक पुस्तकों का अध्ययन कर सकते हैं। हमारे यूट्यूब चैनल पर जो करुणा IMPROVINGMENTALHEATLH है, उसमें जो है बहुत सारे वीडियोस डले हुए हैं, अलग-अलग सकारात्मक वीडियोस डले हुए, आप उनका अध्ययन कर सकते हैं। और आपकी यात्रा शुभ हो, आप अच्छे से सेफली और पॉजिटिवली घर पहुँचे। बहुत बहुत धन्यवाद।